हेलो प्यारे बच्चों, आज हम लिखेंगे मेरा परिचय। मेरा परिचय के ऊपर कुछ सेंटेंसेस कुछ वाक्य जो हम लिखेंगे और ये पहली, दूसरी और तीसरी कक्षा के बच्चों के लिए ठीक रहेगा। और मैं आपको दस सेंटेंसेस लिखवाऊँगी, दस वाक्य लिखवाऊँगी, बताऊँगी और आपने पाँच लिखने हैं तो इसमें से कोई भी पाँच लिख लीजिए और अगर दस लिखने हैं तो फिर तो आपको सारे सेंटेंसेस यहाँ से मिल ही जाएँगे, ठीक है। जो पहला सेंटेंस है, पहला वाक्य है, वो है मेरा नाम डैश है। मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है, आप अपने हिसाब से लिख लेना, जैसे आपका नाम जो भी है आप लिख लेना, ठीक है। मेरा नाम डैश है, ठीक है। और मेरा परिचय का क्या मतलब होता है? मेरा इंट्रोडक्शन, कि आप अपने बारे में बता रहे हो। मेरा परिचय में होता है कि आप अपने बारे में कुछ सेंटेंसेस लिखोगे, कुछ वाक्य लिखोगे, ताकि जो टीचर है या जो भी इस चीज़ को पढ़ रहा है उसको आपके बारे में कुछ पता चल जाए, ठीक है। तो मेरा नाम डैश है, आप यहाँ पर अपना नाम लिख लेना और जब अपना नाम लिख लोगे ना तो फिर ये डैश नहीं रहेगी, ठीक है। तो फिर ये जो डैश है यहाँ पे फिनिश हो जाएगी, यहाँ बस नाम लिख दिया, जैसे अगर आपने प्राची लिखना है, ठीक है, मेरा नाम प्राची है, तो यहाँ पे ऐसे डैश नहीं लगाएँगे आप, ठीक है, बस ऐसे लिखेंगे आप, मेरा नाम डैश है। सेकंड, मैं सात साल की हूँ, ठीक है, सात साल की हूँ, आप छह साल के हैं, सात साल के हैं, पाँच साल के हैं, आप लिख सकते हैं, ठीक है। और जो बॉयज हैं वो लिखेंगे मैं सात साल का हूँ, ठीक है, का लिखेंगे की की बजाय, मैं सात साल की हूँ गर्ल्स लिखेंगे। तीसरा सेंटेंस है मैं कक्षा दूसरी में पढ़ती हूँ, ठीक है, मैं कक्षा दूसरी में पढ़ती हूँ मतलब मैं सेकंड क्लास में पढ़ती हूँ, और बॉयज लिखेंगे मैं सेकंड क्लास में पढ़ता हूँ, पढ़ता, ठीक है, ई की मात्रा की बजाय आ की मात्रा आएगी सिर्फ यहाँ पे, ठीक है। मैं आगरा में रहती हूँ, जहां पर आप रहते हो उस जगह का नाम लिख दीजिए, उस शहर का नाम। मैं आगरा में रहती हूँ, बॉयज लिखेंगे मैं आगरा में रहता हूँ, ठीक है। और अगला है मेरे पिताजी का नाम डैश है, मतलब आप अपने पिताजी का नाम लिख देंगे तो ये नीचे जो मैंने लाइन लगाई हुई है इसको हटा देंगे आप, ठीक है। तो बस नाम लिख देंगे, अपने फादर का नाम लिख देना यहाँ पर, मेरे पिताजी का नाम डैश है। और उसके बाद अपनी मम्मा का नाम लिखेंगे, मेरी माता जी का नाम डैश है, मतलब यहाँ पर अपनी माता जी का नाम लिख देंगे, यहाँ पे अपने पिताजी का नाम, ठीक है। और देखिए मेरे पिताजी का नाम और मेरी माता जी का नाम, ठीक है। मेरे विद्यालय का नाम डैश है, यहाँ भी मैंने नहीं लिखा क्योंकि आप सब अपने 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 विद्यालय का नाम यहाँ पे लिख देंगे। मेरे विद्यालय का नाम डैश है, जो भी आपके विद्यालय का नाम है, स्कूल का नाम, विद्यालय का मतलब होता है स्कूल जहां पर आप पढ़ने जाते हो, ठीक है। उसके बाद आप अपने बारे में और भी लिख दीजिए थोड़ा बहुत। फुटबॉल मेरा प्रिय खेल है, कि मुझे फुटबॉल खेलना बहुत पसंद है, फुटबॉल खेल, फुटबॉल मेरा प्रिय खेल है, प्रिय मतलब मुझे बहुत पसंद है खेलना, ठीक है। फुटबॉल ये ऐसे बॉल के ऊपर ना ऐसे लगा देते ताकि वो बॉल बन जाए, बाल, ठीक है, इसलिए बाल हो जाता नहीं तो। फुटबॉल मेरा प्रिय खेल है, ठीक है। और मुझे मिठाई खाना बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको आइसक्रीम खाना अच्छा लगता है आप आइसक्रीम लिख दीजिए, आपको जो खाना अच्छा लगता है लिख दीजिए। मुझे मिठाई खाना बहुत अच्छा लगता है, तो मुझे मिठाई खाना बहुत अच्छा लगता है, ये एक सेंटेंस नाइन्थ वन हो गया। और लास्ट में लिखेंगे मेरे सभी मित्र, यहाँ पे मुझे भी आएगा, मिस हो गया था मेरे से, मेरे सभी मित्र मुझे बहुत पसंद करते हैं, कि सारे मेरे मित्र जो है, सारे मेरे फ्रेंड्स जो है वो मुझे बहुत लाइक करते हैं, ठीक है। तो ये सेंटेंसेस हो गए दस, और ये किसके अंडर आएंगे, मेरा परिचय, मतलब मेरा इंट्रोडक्शन जो आप अपने बारे में बता रहे हैं। और भी कुछ लिखना चाहते हैं लिख लीजिए, और अगर कोई कंफ्यूजन है, कोई दिक्कत है तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं आपके डाउट्स क्लियर कर दूंगी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया है तो मुझे ज़रूर बताना। कैसे बताओगे? लाइक के बटन को प्रेस करके। लाइक के बटन को जब प्रेस कर दोगे तो मुझे पता चल जाएगा कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना, ताकि इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। और जब सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करोगे तो बेल आइकन को भी प्रेस कर देना और फिर ऑल को ज़रूर प्रेस कर देना, ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूं आपको वैसे ही वीडियो मिल जाए और आप अपनी नॉलेज बढ़ाते चले जाएं। तो चलिए आज की वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। जल्दी ही मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care of yourself.